दोस्तों Movie review में आपका बहुत बहुत स्वागत है। गाइस आज हम बात करेंगे the Adam project movie के बारे में। तो गाइस सबका जो वहाँ पे एक ही सवाल है कि क्या ये मूवी हमें देखनी भी चाहिए या नहीं। तो गाइस मेरा एक सिंपल सा आंसर है, यस, ये मूवी आपको बिल्कुल देखनी चाहिए। अब सवाल है क्यों देखनी चाहिए? तो भाई ये आपको मूवी इसे देखनी चाहिए, देखो एंटरटेनिंग मूवी है, एंटरटेनिंग है, इसके अंदर अच्छे खासे विजुअल इफेक्ट्स हैं, बहुत बड़े लेवल पे, मतलब बहुत सारा तो नहीं दिखाया गया लेकिन जितना भी दिखाया गया अच्छा था, कूल था, मज़ा आएगा देख करके। साथ में एक्शन सीन्स भी अच्छे हैं इसके अंदर, और इसके अंदर कुछ कैमियो देखने को मिलेंगे, जैसे कि mark ruffalo जो एज एक एडम के पिता लुइस का किरदार निभा रहे हैं, वहीं एडम की जो पत्नी है लॉरा, वो भी आपको देखने मिलेगी। इनका बहुत ही छोटा सा रोल है। और भाई जो एडम की मॉम है जेनिफर, ओ my God, उनको देख करके तो मैं हैरान ही हो गया था। मतलब कि मैं सीरियसली खुद से क्वेश्चन करने लग गया था, यार क्या सही में ये इरेक्टा ही है ना, मतलब ये नाउ, और आज भी मतलब अभी भी तुम देखोगे ना उनके चेहरे पे वो अभी भी चमक है भाई। और सीरियसली कहूँगा डेयर डेविल में जो मैंने इनकी पुरानी मूवी देखी है, इरेक्टा भी देखी है, और डेयर डेविल में भी इन्होंने एज ए इरेक्टा का किरदार निभाया था उस टाइम पे, तो भाई she was really very very hot. तो आगे चल के बात करें वॉकर की, जिन्होंने एज ए एडम के बचपन का किरदार निभाया, भाई ऑसम परफॉर्मेंस दी है इन्होंने और इनकी एक्टिंग बहुत अच्छी लगी है और बाकी सबका काम भी बहुत अच्छा है। वहीं कैथरीन की बात करें तो इन्होंने एज ए माया सोरियन का किरदार निभाया है और ये एज ए विलन के तौर पे प्ले कर रही है। लेकिन सबसे बड़ा नुकसान ये है कि इनके बारे में कहानी को ज़्यादा एक्सप्लोर किया नहीं गया। बस आपको इतना पता है कि वो एडम का पीछा कर रही है और एडम को वो मारना चाहती हैं। क्यों? क्योंकि एडम उनके प्लान को ख़राब कर देना चाहता है। अब आ जाए कहानी पे, तो कहानी की अगर हम बात करें तो कहानी यही है कि 2050 से स्टार्ट होती है। हम देखते हैं कि कुछ स्पेसशिप के बीच में लड़ाई हो रही है और लेकिन हमारा जो एडम है वो कामयाब हो जाता है सन 2022 में, मतलब कि वो अपना टाइम ट्रैवल करने में कामयाब हो जाता है। जाने की इच्छा थी उसकी 2018 में, क्योंकि उसी टाइम जो उसके पिता थे लुइस, वो गलती से एक टाइम मशीन इन्वेंट करने वाले थे। अनफॉर्चुनेटली उसकी स्पेसशिप ख़राब हो जाने की वजह से वो पहुंच जाता है 2022 में। उसके बाद जो हमारा एडम है, बड़ा एडम और छोटा एडम यानी कि वॉकर, इन दोनों की जुगलबंदी देखने को आपको मिलेगी और बहुत अच्छा मज़ा आएगा आपको देख करके। और यार इसके अंदर कुछ इमोशनल सीन्स में जिसे देख करके आप सीरियसली बहुत इमोशनल हो जाओगे। तो कहानी में कुछ खास नया देखने को तो नहीं है, लेकिन कहानी और जो टाइम ट्रैवल का कंसेप्ट है इसको वापस एक नए तरीके से रिप्रेजेंट किया गया है। तो हर बार देखो चीज़ें तो वही पुरानी होती है, लेकिन उसको रिप्रेजेंटेशन करने का तरीका हर बार बस बदल जाता है। तो यस, ये कहानी किसी भी एंगल से आपको बोर नहीं करेगी, ये मूवी आपको फुल तरीके से एंटरटेन करेगी एंड आप डेफिनेटली इस मूवी को एंजॉय करोगे। इस मूवी के अंदर कॉमेडी सीन्स भी है जिसको देख करके डेफिनेटली हंसी आती है, आप एंजॉय करते हो। एक्शन सीन्स हैं थोड़े बहुत जिसको देख करके डेफिनेटली आप एंजॉय करोगे और आगे चल के इसमें कुछ इमोशनल ड्रामा भी है। लेकिन हाँ ये है कि जो इसकी विजन है माया सोरियन, उसके बारे में कुछ खास एक्सप्लोर किया नहीं गया, तो एक छोटी सी झलक मतलब थोड़ा बहुत ही आपको देखने को मिलेगा एंड टाइम पे। तो ओवरऑल भाई मूवी अच्छी है, मज़ा आएगा आपको देखने में। तो मैं डेफिनेटली कहूँगा कि अगर आपने इस मूवी को नहीं देखा तो इस मूवी को देखो। ऑलरेडी देख चुके हो तो यार नीचे कमेंट करके बताओ ये मूवी आपको कैसी लगी। मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।